अथ श्री महाभारत कथा। आप लगातार 80 घंटे से देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में जो महाभारत चल रही है राजनीतिक दलों की और राजनेताओं की, वो खत्म नहीं हो रही थी, लेकिन आज वो खत्म हो गई है कुछ घंटे पहले। संविधान दिवस के मौके पर महाराष्ट्र पर जारी राजनीतिक उठापटक के बीच विपक्षी दलों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा आदेश दिया। कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि देवेंद्र फडणवीस की सरकार को बुधवार शाम पांच बजे तक सदन में अपना बहुमत साबित करना होगा। महाराष्ट्र विधानसभा में फ्लोर टेस्ट कराया जाए जिसका लाइव प्रसारण होगा। इस बीच मुख्यमंत्री पद से देवेंद्र फडणवीस और उप मुख्यमंत्री पद से अजीत पवार ने इस्तीफा दे दिया। किस बात को लेकर इस्तीफा दिया ये सभी को पता है कि आखिर किस बात को लेकर इस्तीफा दिया। सबसे बड़ा सवाल है कि अजीत पवार चौवन विधायकों की चिट्ठी लेकर आए और वो चिट्ठी देवेंद्र फडणवीस ने राज्यपाल को दे दी। उन्हें लगा कि बहुमत मिल गया है और इसी के अनुसार शपथ ले ली गई देवेंद्र फडणवीस ने मुख्यमंत्री के पद पर और उप मुख्यमंत्री के पद पर अजीत पवार ने। लेकिन धीरे धीरे कर सारे विधायक पहुंच गए शरद पवार के पास, जो कि एनसीपी के नेता हैं, और अजीत पवार खाली हो गए। उन्होंने कहा कि अब क्या करें। शरद पवार ने अपने कुछ रिश्तेदारों को, पार्टी के नेताओं को अजीत पवार के पास भेजा और कहा अब भी मौका है। उसके बाद अजीत पवार ने कहा, जैसा कि देवेंद्र फडणवीस ने बताया कि हमारे पास बहुमत नहीं है और मैं अपने पद से इस्तीफा देना चाहता हूं। उन्होंने मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को अपना इस्तीफा दे दिया। इसके बाद बात दिल्ली पहुंची। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ पार्टी अध्यक्ष अमित शाह और कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने चर्चा की और कहा कि बहुमत नहीं है तो सबसे बेहतर रास्ता यही है कि मुख्यमंत्री अपने पद से इस्तीफा दे दें। और देवेंद्र फडणवीस ने इस्तीफा दे दिया और ठीकरा फोड़ा शिवसेना के माथे पर। असल में आज का दिन क्यों महत्वपूर्ण है? देश भर में आज संविधान दिवस मनाया गया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने संसद के सेंट्रल हॉल में संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए कहा कि हम अपने संविधान के कारण एक भारत श्रेष्ठ भारत की दिशा में आगे बढ़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि हमने तमाम सुधार संविधान की मर्यादा में रहकर किए हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि संविधान की भावना अटल और अडिग रही है। अगर इसके साथ कभी कुछ इस तरह के प्रयास भी हुए तो देशवासियों ने इसे असफल कर दिया है। प्रधानमंत्री मोदी ने 2008 में आज ही के दिन मुंबई में आतंकी हमले का जिक्र करते हुए कहा कि यह दिन हमें दर्द भी पहुंचाता है, क्योंकि आज ही के दिन आतंकवादी मंसूबों ने भारत की महान परंपराओं, सांस्कृतिक विरासतों को छलनी करने का प्रयास किया। वहीं इस मौके पर सरकार की तरफ से बुलाए गए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का कांग्रेस और उसकी सहयोगी पार्टी और विपक्षी पार्टियों ने विरोध भी किया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा के सामने प्रदर्शन भी किया गया। हम आपको दिखा रहे हैं दो अलग-अलग तस्वीरें और इन तस्वीरों को देखकर आप समझ जाएंगे कि आज की स्थिति क्या रही। ये तस्वीरें संविधान दिवस के मौके की। संसद के सेंट्रल हॉल में आयोजित संयुक्त सत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित कर रहे थे और एक तस्वीर वो जो कि देवेंद्र फडणवीस की है, जब वो राजभवन गए और उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। अब समझने की कोशिश करेंगे कि किसने क्या खोया और किसने क्या पाया, ये अपने आप में गौर करने वाली बात है। मेरे साथी रोशन गौड़ इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि भारतीय जनता पार्टी को कवर करते हैं, बहुत करीब से देखा है, सालों से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के संपर्क में भी रहते हैं। रोशन, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्योंकि अब तो ये साफ हो गया है कि महाराष्ट्र में बीजेपी की सरकार नहीं बन रही है, देवेंद्र फडणवीस ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और देवेंद्र फडणवीस ने जिस मुख्यमंत्री पद की शपथ ली अजीत पवार के भरोसे, उन्होंने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उनका क्या होगा ये बाद में तय होगा, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि अब सरकार महाराष्ट्र में एनसीपी, शिवसेना और कांग्रेस की बन रही है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि किसने क्या खोया और किसने क्या पाया, तो इस पूरे इस पूरे घटनाक्रम को देखकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले जिस समय भाजपा और शिवसेना को बहुमत मिला था और शिवसेना बाहर चली गई थी, तो उसमें सहानुभूति भाजपा की तरफ गई। तो यहाँ भाजपा ने थोड़ा सा गेन किया था, थोड़ा सा लाभ उसको मिला था और शिवसेना पूरी तरह से इसमें एक्सपोज हो गई थी। तो पूरा एक जो गुस्सा था लोगों का कि हमने मिलके चुनाव इन दोनों को जिताया है और शिवसेना बाहर चली गई, तो एक गुस्सा जो था वो शिवसेना की तरफ चला गया था। लेकिन जो रात के अंधेरे में रात भर जो आ, सरकार बनाने की कवायद हुई और सुबह आठ बजे देवेंद्र फडणवीस को जो शपथ दिलाई गई, उससे जो सहानुभूति थी वो बीजेपी के खिलाफ हो गई कि आपने ऐसा काम क्यों किया, जब आपको राज्यपाल ने सरकार बनाने का मौका दिया और आपने नहीं बनाई तो फिर आपने ऐसे रात के अंधेरे में क्यों किया, तो सहानुभूति उसके खिलाफ गई। दूसरा जो उसमें सबसे ज़्यादा फायदा हुआ वो शरद पवार को हुआ कि शुरू में शरद पवार को लेकर शक की निगाह उन पर जा रही थी कि ये मिले हुए हैं और अजित पवार इन्हीं से ही पूछ के कुछ गए होंगे, लेकिन उन्होंने अपना कुनबे को वापस जोड़ लिया। जो विधायक गए भी थे, जो संख्या आ रही है आठ से नौ लेके बारह तेरह, तो वो संख्या उन्होंने वापस जुटा ली। ये उनकी बहुत बड़ी जीत है कि जो राजनीतिक में वो माहिर माने जाते हैं वो उन्होंने वापस ले लिया, ये उनकी जीत रही। अजीत पवार ने इसमें क्या खोया क्या पाया, आप देखें कि मुझे ऐसा लगता है कि इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान अजीत पवार का हुआ कि वो न घर के रहे न वो घाट के रहे। अगर वो एनसीपी में वापस जाते भी हैं, क्योंकि उनकी मजबूरी है वो वापस जाएंगे, तो उनको कुछ मिलने वाला नहीं है। जो वो उम्मीद कर रहे थे कि शायद मैं मुख्यमंत्री बनूंगा या उप मुख्यमंत्री बनूंगा, तो अभी उनको एक वो साधारण एमएलए रहेंगे, उनको कुछ नहीं मिलेगा। तो अभी जो लंबे समय की हम बात करें तो शिवसेना को नुकसान होगा, क्योंकि शिवसेना ने भाजपा को धोखा दिया, तो इसलिए शिवसेना को निश्चित तौर पर नुकसान होगा।
तो शिवसेना को निश्चित तौर पर नुकसान होगा क्योंकि शिवसेना ने भाजपा को धोखा दिया है।
और अजित।
दो वरिष्ठ पत्रकार और मेरे साथ जुड़ गए हैं शाहिद अब्बास और दिलीप जाधव। शाहिद, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि इस पूरे घटनाक्रम को आप कैसे देखते हैं, क्योंकि आज संविधान दिवस है, सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश पास किया और जैसा कि खुद देवेंद्र फडणवीस के वकील कह रहे थे कि बहुत ज्यादा आप जल्दबाजी में मत रहिए और इतना समय हमें दीजिए कि कम से कम हम उस तरीके से तैयारी कर पाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जानती थी कि आखिर क्या होने वाला है और सारी परिस्थितियों को देखकर उसे इस बात का अनुभव हो रहा था कि हॉर्स ट्रेडिंग हो सकती है, लेकिन सारी चीजों को समझते हुए कुल 48 घंटे का समय दिया। मुंबई चलते हैं, मुंबई क्योंकि घटनाक्रम बहुत तेज चल रहा है। अब तो दिलीप जाधव साहब ये तय हो चुका है कि आखिर महाराष्ट्र का अगला मुख्यमंत्री कौन होने वाला है। अपने नेता का चुनाव कर लिया है। नेता के चुनाव के तौर पर जैसा कि खुद करीब 48 घंटे पहले ये बात, माफ कीजिए कि कई दिन पहले शरद पवार ने भी कही थी, जबकि तीनों दलों के साथ मीटिंग थी कि नेता पर कोई मतभेद नहीं है, नेता के तौर पर उद्धव ठाकरे नेता हैं और तीनों दल इसको स्वीकार कर चुके हैं, कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना इसको मान चुकी है। तो अब ये मान लिया जाए कि महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बनेंगे और उसकी शपथ भी ले लेंगे, शपथ का समय तो खैर राज्यपाल तय करेंगे, लेकिन इस पूरी परिस्थितियों को देखा जाए तो मुंबई और महाराष्ट्र में किस तरह की चर्चा है इस घटनाक्रम को लेकर?
आ, <clears throat> सही बात है, आपने बात सही कर दी है कि कई दिनों से लगातार राष्ट्रवादी, शिवसेना और कांग्रेस के अंदर मीटिंग हो रही थी। उस कई मीटिंगों में जी ने बताया था कि जो मुख्यमंत्री का जो पद का जो दावेदार होगा वो शिवसेना का पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे होंगे।
हम्म।
तो इस पर एक तो इनका एक सिक्का मतलब हो चुका था। और रही बात आज जो सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि फ्लोर टेस्ट ले लो, तो उसके बाद में काफी पिक्चर क्लियर हो चुकी थी कि क्या होने वाला है। इसलिए जो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस थे और डीसीएम मतलब उप मुख्यमंत्री अजित पवार जी ने दोपहर को ही राजीनामा अपना दे दिया था, अपने पद का इस्तीफा दे दिया था। तो उसके बाद में फडणवीस साहब ने दोपहर को तीन बजे अर्जेंटली प्रेस बुलवाई और उन्होंने भी कह दिया कि हमारे पास नंबर नहीं है। हमने कल के चर्चा के अंदर भी कि बीजेपी के पास में उनके पास में नंबर नहीं है, भी कहते कि भाई 105 और 13 निर्दलीय और अजित पवार पकड़ के 120 तक होती है, उसके ऊपर जाता नहीं है।
हम्म।
ये सब बात कल हमारी चर्चा में हुई थी। और उसके बाद में ये आज जैसे सुप्रीम कोर्ट में उनका डिसीजन आ गया तो बीजेपी समझ गई थी कि अभी कल हमारा कुछ चलने वाला नहीं है हाउस के अंदर।
तो ये उन्होंने सीधे सीधे पूरे मतलब ये इस सीएम और डीसीएम पद को इस्तीफा देकर अपनी छुटकारा कर दी थी। रही बात अभी सीएम पद की, तो कल सुबह आठ बजे अभी जो चुनकर आए जो विधायक जो है उन, उनकी उनको शपथ देने का कार्यक्रम हो जाएगा। तो आज तो आ, मतलब राज्यपाल जी ने कालिदास कोळंबकर जी जो विधायक है, सबसे सीनियर है, वो उनको हंगामी स्पीकर करके उनकी आज अपॉइंटमेंट कर दी है। तो वो सब चुनकर आने आए हुए जितने भी विधायक है उनको शपथ दिलाएंगे। और आने वाले एक तारीख को शिव तीर्थ पे, मतलब शिवाजी पार्क को शिवसेना के लफ्जों में कहा जाए तो शिव तीर्थ कहते हैं, तो शिव तीर्थ के अंदर उनकी मतलब मतलब ये बात थी उनकी उनके दिल में, और साम, सामना हमेशा लिखता है, और ये ये जो उनका मुखपत्र है सामना, वो हमेशा लिखता है कि हमारा जो मतलब वो शपथ होगा हमारे मुख्यमंत्री का, वो शिव तीर्थ पे होगा। तो आ, मतलब एक तारीख को ये बात तय हो चुकी है कि एक तारीख को शिवसेना का पक्ष प्रमुख उद्धव जी ठाकरे ये मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा, क्योंकि महाराष्ट्र में 1 दिसंबर को शपथ ग्रहण समारोह होगा, ये तारीख तय हो चुकी है और 1 दिसंबर को जो शपथ ग्रहण समारोह होगा उसमें उद्धव ठाकरे शपथ लेंगे। लेकिन अब तक ये तय नहीं हो पाया कि उनके साथ कितने लोग शपथ लेंगे। ये माना जा रहा है कि एक एक व्यक्ति और शपथ ले सकता है या हर पार्टी के दो व्यक्ति शपथ ले सकते हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री के साथ उप मुख्यमंत्री पद की भी शपथ लेने की बात की जा रही है। एनसीपी का एक मुख्यमंत्री हो या फिर कांग्रेस का एक मुख्यमंत्री हो और, और सभापति किसका होगा, स्पीकर किसका होगा, इस बात का भी जिक्र किया जा रहा है। लेकिन ये बात सच है कि 1 दिसंबर को महाराष्ट्र की नई सरकार और नए मुख्यमंत्री शपथ लेने वाले हैं, जैसा कि जाधव जिक्र भी कर रहे थे। रोशन गौड़ हमारे साथ मौजूद है। रोशन, अब आज दिल्ली में भी बड़ी गहमागहमी है और संसद में आप मौजूद थे, आप उस जगह भी मौजूद थे जहां पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह और जेपी नड्डा बैठक कर रहे थे। लेकिन तमाम जो संसद के गलियारे हैं उसमें बीजेपी के सांसद, बीजेपी के पदाधिकारी या बीजेपी के केंद्रीय मंत्री इस पूरे घटनाक्रम को लेकर क्या चर्चा कर रहे थे?
देखिए, जिस समय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था करीबन साढ़े दस बजे और ग्यारह बजे के आसपास संसद में संविधान सभा, संविधान दिवस के मौके पे वहाँ पे प्रोग्राम शुरू हुआ। तो जब प्रधानमंत्री का बोलने का नंबर आया तो आज उनकी आवाज़ में वो जोश, वो उत्साह नहीं था।
हम्म।
और जब मीटिंग हुई इन, इन तीनों के, प्रधानमंत्री के, अमित शाह के और जेपी नड्डा के, तो जब अमित शाह बाहर निकले तो उनके चेहरे पे भी रौनक नहीं थी और एक चेहरा उनका उतरा हुआ था।
हम्म।
तो जब हमने उनसे पूछा कि अब क्या होगा, तो उनका ये कहना था कि आज जो भी कुछ डेवलपमेंट होगा वो महाराष्ट्र में होगा और आप जो है देवेंद्र फडणवीस को देखते रहिए, वहीं से डेवलपमेंट होगा। तो उसके बाद ही फिर उन्होंने मैसेज दे दिया था कि आप इस्तीफा दीजिए।
हम्म। हम्म।
जो बीजेपी के नेताओं से हमारी मुलाकात हुई, जो तमाम सेंट्रल हॉल में हुई चाहे गलियारे में हुई, तो सबका जो चेहरे के भाव थे कि यही होना था, क्योंकि लोगों को ये ऐसा उम्मीद थी कि हम शायद नंबर नहीं ला पा रहे हैं। और अजित पवार और शरद पवार के बीच में जो कुछ इस दो तीन दिनों में जो चला, शरद पवार जिस तरह से कॉन्फिडेंट थे और बार बार कह रहे थे कि मेरे पास नंबर है, हम बाहर नहीं जा पाएंगे हमारे एमएलए, तो ऐसा लगा लोगों को कि ये शरद पवार ठीक कह रहे हैं। और इस बात को लेके भाजपा के सांसद खुश नहीं थे। जो ये ऑपरेशन हुआ, जो रातों रात सारा काम चला और सुबह सुबह शपथ दिलाई गई देवेंद्र फडणवीस को, वो बीजेपी के सांसदों को ये अच्छा नहीं लगा।
हम्म
उनको उनको ऐसा था कि जैसे हम कहते हैं कि बीजेपी एक अलग तरह की पार्टी है, लोग इस पर अलग तरह के विश्वास करते हैं, पार्टी विद डिफरेंस बोलते हैं, तो कम से कम इनको अपने आदर्शों पे चलना चाहिए था। और आज कम से कम जब हम संविधान दिवस मना रहे हैं और प्रधानमंत्री बार बार कह रहे हैं कि हम संविधान की हमें रक्षा करनी है, संविधान के हिसाब से चलना है, तो कम से कम हमें अपने मूल्यों पे चलना चाहिए था।
हम्म
तो ये बीजेपी के सांसदों के अंदर ये बात साफ तौर पे देखी जा रही थी कि जो भी कुछ हुआ वो उनको पसंद नहीं आया था।
हम्म जो भी कुछ हुआ उनको पसंद नहीं आया। जाधव, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अब अब सबसे बड़ी चिंता है, जैसा कि खुद देवेंद्र फडणवीस ने भी कहा कि ये तीन गाड़ी के अलग-अलग पहिए हैं, शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस। स्वाभाविक तौर पर विचारधारा अलग-अलग हो सकती हैं, चेहरे अलग-अलग हो सकते हैं, विभाग भी अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन इन तीनों के ऊपर कम से कम दबाव है, क्योंकि जिस तरीके से सरकार बनाई गई है ये एक संकेत देने की कोशिश करेंगे कि सरकार लंबी से लंबी चले। आपका अनुभव क्या कहता है मंत्री पद को लेकर, मंत्रालय के बंटवारे को लेकर और सरकार चलाने को लेकर? क्या बहुत जल्द किचकिच देखने को मिलेगी?
नहीं नहीं, ऐसे कुछ होने वाला मुझे लगता नहीं है, क्योंकि इनके जो तीनों पक्षों के जो आर्किटेक्ट मतलब माना जाते हैं शरद पवार जी, ये अपने देश के कद्दावर, और इन्होंने तीनों पक्षों को एक साथ में बिठाकर सभी नेताओं को बता दिया था कि पहले दिन से उनको बता दिया था कि भाई कैसे करना है, कैसे मतलब मंत्रिमंडल बनाना है, मुख्यमंत्री कौन होगा, इस सभी चर्चे पर कहीं इसमें मतलब चर्चा हो चुकी है।
हम्म हम्म हम्म
और रही बात मंत्रिमंडल की, तो जैसे मंत्रिमंडल बनता है वैसे शिवसेना के मंत्री कितने होंगे,
हम्म
कांग्रेस के मंत्री कितने होंगे, हाउस मतलब असेंबली के स्पीकर कौन होगा और विधान परिषद का स्पीकर कौन होगा, ये तय किया जाएगा। ऑलरेडी ये तय हो चुका होगा ऐसा मुझे लग रहा है।
नहीं, क्या मैं आपसे जानना चाहता हूं, यह कहा जा रहा है कि सबसे ज्यादा नुकसान अगर इसमें किसी का होगा तो शिवसेना का होगा और कांग्रेस का होगा।
और इसके ऊपर
विचारधारा को लेकर, वोट बैंक को लेकर, कार्यकर्ताओं को लेकर और जनमानस में जो संदेश गया उसे लेकर, क्या वाकई ऐसा है?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि देखो जब कश्मीर में पीडीपी के साथ में बीजेपी जा सकती है तो विचारधारा का मतलब कहाँ पर आता है।
हम्म।
शिवसेना आज 25 साल से भाजपा के साथ में थी और उसके बाद में शिवसेना को छोड़कर देवेंद्र फडणवीस जी ने अजित पवार का हाथ थाम लिया, तो इनकी विचारधारा की मतलब क्या होता है, मूल्यों का रह गई।
हम्म।
जब एक ही रात के अंदर आप राज्यपालों से साइन कर लेते हो, कैबिनेट मीटिंग की बात कर लेते हो, राष्ट्रपति की साइन हो जाती है, सुबह आठ बजे देवेंद्र फडणवीस जी का शपथ विधि हो जाता है, तो कहीं ना कहीं पब्लिक के मगज मगज में जो आता आती जो बात है, जो अभी जब जैसी जैसी राजनीति चेंज होती जाती है वैसे पब्लिक भी मान लेता है।
हम्म।
अभी इसका शिवसेना का भले है या राष्ट्रवादी का मतदार जो है और या कांग्रेस का मतदार हो, तो वो सभी अलग अलग होंगे। तभी अभी ये महाराष्ट्र की जो राजनीति चल रही है, वो ये सियासत चल रही है, ये खाली एक ही उनको उनका मकसद था कि कोई जैसे बीजेपी मतलब जिस तरह से व्यवहार कर रही थी वो, इसलिए उन्होंने कहा था कि भाई रखना है। और रही मंत्रिमंडल की, तो इसके ऊपर शरद पवार जी का अंकुश रहने वाला है। इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि पा, पाँच छह महीने में के कोई भी उसमें कोई मतलब खिटपिट की गुंजाइश नहीं हो रही होगी। उनका उनका तो कहना है कि हम पांच साल जो स्थिर सरकार देंगे उसके लिए कोई गुंजाइश। और इस पर इसके पर
ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि इस इस सरकार के आर्किटेक्ट अगर कोई हैं तो शरद पवार हैं, और मुझे लगता है कि शरद पवार इस सरकार के चलाने के जिम्मेदार भी माने जाएंगे और उन वो जो बात कहेंगे उसे हर कोई मानेगा। ये खबर भी आ रही है। आ, मैं मैं रोशन यहां पर कहूंगा, क्योंकि जो देश के कुछ गुने गिने चुने मुख्यमंत्री हैं आ, जो कम दिनों के लिए मुख्यमंत्री बने, जगदम्बिका पाल उन्नीस सौ अंठानवे में सिर्फ तीन दिन के लिए मुख्यमंत्री बने, येदियुरप्पा उन 2018 में सिर्फ तीन दिन के लिए मुख्यमंत्री बने, छह दिन के लिए मुख्यमंत्री बने 1990 में ओम प्रकाश चौटाला, और आठ दिन के मुख्यमंत्री बने 2000 में नीतीश कुमार, और बी एस येदियुरप्पा फिर से 2007 में सिर्फ आठ दिन के लिए मुख्यमंत्री बने थे और 12 दिन के लिए मेघालय के मुख्यमंत्री बने थे एस सी मारक। और देवेंद्र फडणवीस भी ऐसे ही एक चेहरों में शुमार हो चुके हैं जो कि 2019 में सिर्फ चार दिन के लिए मुख्यमंत्री बने। कोशिश बहुत की क्योंकि देवेंद्र फडणवीस की छवि साफ सुथरी मानी जाती है, लेकिन एक चीज और है रोशन, जो जो बीजेपी के अंदर चर्चा की जा रही है कि देवेंद्र फडणवीस का बहुत ज्यादा सहयोग ना तो स्टेट लीडरशिप ने दिया, वो लीडरशिप जो मध्यस्थता में बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है, और केंद्र से भी कुछ इसी तरह के संकेत निकल कर आ रहे हैं कि संगठन और जो तय करने वाले लोग हैं उस तरीके से सहयोग जो देवेंद्र फडणवीस को मिलना चाहिए था वो मिल नहीं पाया, इसलिए बात बन नहीं पाई।
देखिए, पिछली बार जब देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री बनाया गया था तो तभी महाराष्ट्र से आवाज़ आई थी कि आपने नॉन मराठी को मुख्यमंत्री बना दिया है। तो वहाँ पे पूरे पाँच सालों यही झेलते रहे कि आज इस्तीफा देंगे, कल इस्तीफा देंगे, कभी भी इनका इस्तीफा हो सकता है, ऐसी चर्चाएं होती रही, लेकिन उन्होंने अपना पूरा पाँच साल निकाल दिया। दूसरी बार जब आपके नंबर कम आए और शिवसेना जब आपको थोड़ा सा आंख दिखा रही थी, तो तभी कुछ लोगों ने वहाँ पे प्रोजेक्ट किया था कि आप किसी मराठी को मुख्यमंत्री बना दो, तो फिर आपके साथ जो जो नॉन मराठी का एक ठप्पा है वो शायद निकल जाए।
हम्म।
लेकिन जैसे एक नाम उभर के आया कि नितिन गडकरी को लेके, और शिवसेना ने भी अंदर खाने ये बात की और शरद पवार ने भी ये बात की कि अगर नितिन गडकरी इसमें आते हैं तो शायद ये बात बन सकती हो, लेकिन बात नहीं बनी क्योंकि यहाँ सेंटर से लोग नहीं चाहते थे कि नितिन गडकरी यहाँ से जाएं। और दूसरी बात कि यहाँ जो सेंटर में जो लोग हैं उनमें कुछ लोग देवेंद्र फडणवीस के पक्ष में नहीं थे, तो यहाँ से भी उनको सहयोग नहीं मिला। और आज जब मैंने देखा कि जब देवेंद्र ने इस्तीफा दिया तो यहाँ से कुछ लोग कुछ लोग खुश भी हुए थे कि आप जो है ठीक हुआ, ये हमारी सरकार चाहे हट गई है लेकिन देवेंद्र फडणवीस को इस्तीफा देना पड़ा, इससे कुछ नहीं तो उन्हें खुशी मनाई।
जी।
तो ऐसा ये बात बिल्कुल सही है कि महाराष्ट्र में भी उनको पूरा सहयोग नहीं मिला और दिल्ली से भी उनको पूरा सहयोग नहीं मिला।
रोशन, एक सवाल मैं पूछना चाहूंगा, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि बार बार दिल्ली से लेकर और राज्यों तक इस तरह की बात की जा रही थी कि अगला टारगेट कुछ ऐसे राज्य हैं जो कि बहुत करीब से हैं, बहुत किनारे पर हैं, मध्य प्रदेश भी इनमें एक है। ये कहा जा रहा था कि मध्य प्रदेश में भी कोई बड़ा उलटफेर हो सकता है और वहां पर बीजेपी सत्ता परिवर्तन कर सकती है, क्योंकि बहुत ज्यादा लंबा समय नहीं है, बहुत बारीक सी लकीर है। क्या अब ऐसा कोई रिस्क बीजेपी हाल फिलहाल में लेगी?
देखिए, पहले तो मैं यहीं महाराष्ट्र के बारे में बात करता हूँ। आज हमारी जब ये मीटिंग हुई तो जेपी नड्डा से मुलाकात हुई, तो नड्डा जी ने कहा कि अभी हमने हथियार नहीं डाले। महाराष्ट्र में उनको ऐसा उम्मीद है कि ये सरकार छः महीने, साल भर, दो साल में गिर जाएगी, तो फिर हम सरकार बनाएंगे, जैसे कि हमने कर्नाटक में किया।
हम्म।
कर्नाटक में येदियुरप्पा जरूर कुछ देर के लिए मुख्यमंत्री बने थे, फिर उन्हें इस्तीफा देना पड़ा, लेकिन अब दोबारा से वहां पे येदियुरप्पा मुख्यमंत्री बन गए।
हम्म। हम्म।
वही हालत महाराष्ट्र में होगी, ऐसा बीजेपी को उम्मीद है। अभी आपने देखा होगा कल एक बड़ी खबर आई थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपने ट्विटर हैंडल से कांग्रेस को हटा दिया था।
हम्म। हाँ।
तो बड़ी चर्चा हुई कि, कि ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ 20 एमएलए हैं और वो एमएलए बीजेपी की तरफ आ रहे हैं।
हम्म।
तो बड़ी एक सुगबुगाहट थी, संसद में भी बड़ी गहमा-गहमी थी कि क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस को तोड़ने जा रहे हैं क्या।
हम्म।
खैर वो बात बहुत ज़्यादा इसलिए तूल नहीं पकड़ा क्योंकि उन सिंधिया का खुद ही उसमें ट्वीट आ गया कि नहीं मेरा ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ है क्योंकि केवल सात आठ सीटों का ही केवल फर्क है, वहाँ पे हो सकता है।
हम्म। हम्म।
राजस्थान में भी ऐसा ही है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन अभी बीजेपी अभी ऐसा नहीं करेगी कोई तोड़फोड़, क्योंकि महाराष्ट्र में उसने हाथ जला दिए हैं।
हम्म। हम्म।
महाराष्ट्र की राजनीति में जो उस पर उसके दामन में एक दाग लगा है, मुझे लगता है कि अभी वो ऐसा कोई प्रयास नहीं करेगी कि कोई किसी की सरकार गिराए। जैसे मध्य प्रदेश में तो बहुत अच्छा मौका था इनके पास, जिसमें केवल कांग्रेस के पास चार लोग ज़्यादा थे, अभी तो उनकी संख्या बढ़ के आठ हो गई है। तो अगर उन उसी समय बीजेपी चाहती तो सरकार गिर सकती थी, लेकिन अभी वो मौका देना चाहते हैं कि अभी हमारी छवि खराब ना हो। अभी जो हमने जो भी कुछ हुआ, जो भी एक
आपने कहा कि आज आपने कहा कि जेपी नड्डा से आपकी मुलाकात हुई और जेपी नड्डा ने कहा कि हमने हथियार नहीं डाले, छह महीने में एक साल ही सरकार चल नहीं पाएगी। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्योंकि जेपी नड्डा कार्यकारी अध्यक्ष हैं, उनके पास बहुत ज्यादा समय अभी नहीं है पूर्णकालिक के लिए, क्योंकि दिसंबर में पार्टी को राष्ट्रीय अध्यक्ष तय करना है। अभी हाल फिलहाल में धारा तीन सौ सत्तर हटी है, इसके साथ साथ राम मंदिर का फैसला हुआ है, लेकिन राज्यों से जो लहर निकल के आनी चाहिए वो लहर निकलकर आ नहीं पाई है। क्या जेपी नड्डा ही पूर्णकालिक अध्यक्ष होंगे या पार्टी कोई दूसरा चेहरा देखेगी जो असरदार हो?
नहीं, अभी तो जो बातचीत है पार्टी के अंदर वो यही है कि जेपी नड्डा को बनाया जाएगा, लेकिन अंतिम अंतिम फैसला तो अभी दिसंबर में आएगा जब संगठन के चुनाव होंगे और उसमें वोटिंग होगी।
हम्म।
पर हमारी जानकारी तो नड्डा जी की की ही जानकारी है कि यही बनेंगे। जो आपने बात कही कि तीन सौ सत्तर की और राम मंदिर का इशू नहीं बना, देखिए तीन सौ सत्तर के बाद हरियाणा में चुनाव हुआ, महाराष्ट्र में चुनाव हुआ, हरियाणा में भी बीजेपी की सीटें कम हुई और महाराष्ट्र में भी कम हुई।
हम्म। जी।
मुझे लगता है कि लोग चाहते हैं कि सेंटर में तो मोदी सरकार रहे, लेकिन राज्यों में अपने क्षेत्रीय दल आए या क्षेत्रीय जो नेता हैं उनकी सरकार हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बात कहीं ना कहीं <coughs> ऐसा लग रहा है कि आपका अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को राजनीतिक मुद्दा बनाना ये लोगों को पसंद नहीं आ रहा है।
हम्म। हम्म।
दूसरा, राम मंदिर के मुद्दे को लेकर बीजेपी ने और आरएसएस ने बिल्कुल स्पष्ट तौर पे अंदर कहा है अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को, अपने स्वयंसेवकों को कि इसको राजनीतिक मुद्दा नहीं बनाना है। मतलब राम मंदिर को लेकर ये चुनाव में नहीं जाएंगे, राम मंदिर को लेकर कोई सेलिब्रेशन नहीं करेंगे, कोई धर्म, कोई जुलूस वगैरह नहीं निकालेंगे।
हम्म।
और आपने देखा होगा कि जब से राम मंदिर का फैसला आया, बीजेपी आरएसएस की तरफ से कोई जुलूस नहीं निकला है।
जी, जी।
तो यहाँ पे स्पष्ट है कि हम इसको राजनीतिक मुद्दा नहीं बनाएंगे। जो मैसेज जाना था लोगों के बीच में वो जा चुका है, जो जिन्होंने हमको वोट देना वो देंगे।
हम्म।
तो दो हज़ार बाईस में जब उत्तर प्रदेश के चुनाव होंगे तो राम मंदिर का मुद्दा मुझे लगता है कि उस समय ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सरकार दोबारा बनाना बीजेपी के लिए बहुत बड़ी चुनौती होगी। और महाराष्ट्र में और, और हरियाणा में तो ये मुद्दा काम नहीं किया।
यह मुद्दा काम नहीं किया, बड़ा सवाल है। जाधव हमारे साथ मौजूद हैं। जाधव, एक परेशानी है, शिवसेना कट्टर हिंदुत्व पर चलने वाली पार्टी और वीर सावरकर को भारत रत्न की बात उन्होंने कही है। ये बात पचेगी नहीं कांग्रेस को, ये बात पचेगी नहीं एनसीपी को। क्या इस तरह के बयान जब तक संयुक्त सरकार है इन लोगों ने मिलकर बना रहे हैं, एक दिसंबर को शपथ ग्रहण भी है, तब तक इस तरह के बयानों से बचा जाएगा, बच सकते हैं?
नहीं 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 अभी उद्धव उद्धव जी ने जो शुरुआत के अंदर ही पहले बता दिया कि मैंने भाई शिवसेना का जो एजेंडा था और सावर जी को
हम्म।
लोकसभा के अंदर उनके जो एमपी है जेपी का, उन्होंने भी साफ कर दिया था कि भाई सावरकर को भारत देना चाहिए करके, तो उनकी ये बात कोई चुपी नहीं है।
हम्म।
और हर एक की जो विचारधारा जो अलग अलग है, कांग्रेस की अलग है, राष्ट्रवादी की अलग है और शिवसेना की अलग है।
हम्म।
हिंदुत्व का मुद्दा उन्होंने छोड़ा नहीं है, लेकिन जब भी सरकार में आते हैं तो उन्होंने कोई जो कुछ कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया है, जैसे जो फार्मर्स का जो मुद्दा है और कई मतलब बेरोजगार का जो सवाल जो उठा हुआ है, ये जो मतलब और दूसरी विकास की विकास की जो बात कर रहे हैं महाराष्ट्र के विकास के अंदर जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट अभी ऑन गोइंग चल, तो सब बातों पे ध्यान देगी, ना कि हिंदुत्व पे ध्यान देगी, या ना कोई राम जन्मभूमि का जो मसला आगे आ जाएगा, या ना कोई तीन सौ सत्तर की जो उन्होंने बात करी है वो ये महाराष्ट्र पे लागू नहीं होगी।
हाँ। हम्म।
अभी भी जैसे चौबीस नवंबर को राम जन्मभूमि में उद्धव जी जाने वाले, लेकिन जा नहीं पाए, उन्होंने कहा कि मैं आगे जाऊंगा, तो ये तो उन्होंने पोस्टपोन कर दिया।
बिल्कुल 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 उद्धव ठाकरे ने राम जन्मभूमि जाने की बात की थी, लेकिन कांग्रेस के तमाम नेता भी इस बात का स्वागत कर रहे हैं। उन्होंने इस बात का विरोध नहीं किया कि सुप्रीम कोर्ट ने अगर वहां पर फैसला दिया है तो इस बात के लिए उन्होंने भी माना है, क्योंकि वो जानते हैं कि इस देश में लोग क्या मानते हैं और हिंदुत्व एक बड़ा मुद्दा है, इसके इसकी मुखालफत नहीं करनी होगी। तमाम तरह की बातें यहाँ पर की जा रही हैं, लेकिन ये साफ हो चुका है कि एक दिसंबर को उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री पद की शपथ ले रहे हैं। शिवाजी पार्क में जैसा कि उन्होंने पहले किया था वो शपथ लेंगे। टकराव कम करने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि अब शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस की यह कोशिश होगी कि जितना ज्यादा हो सकता है इस सरकार को चलाया जाए, क्योंकि बीजेपी की नजर होगी और बीजेपी कहेगी कि देखिए हमने कहा था कि महाराष्ट्र के साथ धोखा हुआ है, ये सरकार ज्यादा नहीं चल पाई है। प्रोटेम स्पीकर भी तय कर लिया गया है, कोलंबर को प्रोटेम स्पीकर बनाया जा रहा है, वो विधायकों की शपथ दिलाएंगे और उसके बाद फिर यह तय हो जाएगा कि मुख्यमंत्री के साथ साथ कितने लोग शपथ होंगे, किस पार्टी के कितने उप मुख्यमंत्री होंगे, एक एनसीपी का, एक कांग्रेस का, और सभापति किसका होगा। फिलहाल शुक्रिया करना चाहते हैं रोशन का, शुक्रिया करेंगे जावद जादव का जो कि इस पूरे परिचर्चा में हमारे साथ बने रहे। Editor's Choice में इतना ही, बाकी की खबरों के लिए आप चलते रहिए सहारा समय के साथ। सहारा।